नमस्कार, स्वागत है आपका कमोडिटी विशेष में। आज कमोडिटी विशेष में विशेष क्या है? आज विशेष हम बात करने वाले हैं Gold की, सिल्वर की, Diamond की। त्योहारी सीजन चल रहा है तो आप अपनी शॉपिंग की लिस्ट तैयार कर लें। आपको किस भाव पर Gold Silver को खरीदना चाहिए, क्या एहतियात बरतना चाहिए, क्या देखना चाहिए, तमाम मुद्दों पर चर्चा करेंगे। इंडस्ट्री के कुछ दिग्गज भी हमारे साथ होंगे। तो चलिए देख लेते हैं आज का कमोडिटी विशेष। जीजेईपीसी के चेयरमैन विपुल शाह हमारे साथ है। शुक्रिया सर, आपने वक्त दिया ET Now Swadesh को। सबसे पहला सवाल मेरा Diamond को लेकर होगा। Diamond को लेकर लोगों में ना तमाम तरह की दिक्कतें रहती है, क्या जो वो प्रोडक्ट खरीदने जा रहे हैं उसकी रिलायबिलिटी कितनी है, और अब लैब ग्रोन का भी मार्केट इतना बड़ा हो रहा है, छोटे शहरों में लैब ग्रोन बेचा जाता है नेचुरल कह के, और दाम भी उस तरह से लिए जाते हैं, रीसेल वैल्यू नहीं मिलती, तमाम तरह की शिकायतें रहती है। कैसे उसे दूर किया जा सकता है और जीजेईपीसी के चेयरमैन के तौर पर आप इंडस्ट्री को क्या सलाह देंगे और क्या मैसेज देना चाहेंगे ताकि इस ये दिक्कतें दूर हो सके?
शुक्रिया। एक तो पहली बात तो यह कहना चाहता हूँ कि Diamond आज जो है ये डिस्टर्बेंस अभी जब से मतलब नेचुरल Diamond के सामने लैब ग्रोन Diamond जो जो आया है, इसीलिए खरीदारी लोगों को कॉन्फिडेंस मतलब वो लोग को जरा ये हो गया कि ये जो खरीद रहे हैं वो क्या नेचुरल Diamond है या लैब ग्रोन Diamond है। तो उसके लिए लैब्स, बहुत सारी लैब्स है जिधर वहाँ पे ग्राहक लोगों को सर्टिफाई करवाना चाहिए या सर्टिफिकेट के साथ लेना चाहिए। अच्छे खास नामदार या जो भी लोग हैं, रिकग्नाइज ज्वेलर है, कि वहाँ से वो लोग खरीद खरीदे तो उनका एक कॉन्फिडेंस मिला रहेगा। जाकि जो लैब ग्रोन Diamond आया है वो आज उसके उस, वो उसका स्थान बना के रखेगा। आज जो लोग पहली बार Diamond खरीदते हैं, जो कभी कभी Diamond खरीदने की उम्मीद रखते हैं, लेकिन दाम इतने बड़े हैं नेचुरल Diamond के एक एक वो लोग तो वो लोग का एक डिज़ायर है तो वो लैब ग्रोन Diamond लेके वो खरीद लेके उनका डिज़ायर फुलफिल कर सकते हैं। और जो नेचुरल Diamond है वो एक एक एग्जिस्टेंस है, वो दोनों एक दूसरे को कॉम्प्लीमेंट करने वाली है। अगर नेचुरल Diamond है तो लैब ग्रोन Diamond उसको देख के चलेगी। आज पहली बार वाला जो ग्राहक आएगा वो लैब ग्रोन देगा तो कल वो उम्मीद है कि वो आगे जाके नेचुरल पे जा, जा, जाएगा। तो दोनों जन आज स्थान है। आज ग्राहक लोगों को आज इन्वेस्टमेंट के एंगल से देखना है तो नेचुरल Diamond पे जाना चाहिए। एक डिज़ायर और एक उसको आज उसको जो कॉन्फिडेंस और उसको जो पहनना है दगी वगैरह, तो उसके लिए लैब ग्रोन Diamond पे भी जा सकती है अगर उसको बजट का इश्यू आ रहा था तो दोनों एक दूसरे को कॉम्प्लीमेंट करेगा।
ओके, यानी दो सलाह बिल्कुल साफ है। अगर आप फ्लॉन्ट के लिए, शो ऑफ के लिए खरीदना चाहते हैं तो लैब ग्रोन Diamond के साथ भी जा सकते हैं। अगर इन्वेस्टमेंट व्यू भी कहीं रख रहे हैं, रीसेल वैल्यू की उम्मीद कर रहे हैं, तो आपको डेफिनेटली नेचुरल Diamond के साथ जाना चाहिए। लेकिन बिना सर्टिफिकेट के आप बिल्कुल कोई भी Diamond नहीं खरीदे, और जो ब्रांड है ब्रांड के साथ जाएंगे तो और अच्छा होगा, रीसेल वैल्यू बेहतर मिलेगी। सर अब बात कर लेते हैं Gold को लेकर। Festive Season है, लोग भाव भी बहुत देख रहे हैं कि किस भाव में खरीदे ताकि बार्गेन बाई हो, क्योंकि Gold जब भी, भी लोग खरीदते हैं ना, उसमें ज़्यादातर लोगों का इन्वेस्टमेंट एंगल भी छिपा रहता है।
अगले एक साल के लिए गोल्ड का आप क्या रेंज देख रहे हैं? नीचे की तरफ गोल्ड कहाँ रह सकता है और ऊपर एक साल में कहाँ तक जा सकता है? एक रेंज बता दीजिए ताकि लोगों को दिक्कत ना हो कि हमें कब एंट्री लेनी है, कब एग्जिट लेनी है या बने रहना है, ये पता लग जाएगा।
गोल्ड अभी हाल ही आपने देखा है कि इकसठ हज़ार आसपास छू के मतलब साठ हज़ार और इकसठ हज़ार के बीच में घूम रहा है। आज इतना मैं बता सकता हूँ कि गोल्ड ने आज जो हिसाब से दुनिया के अंदर आज जब भी कोई फियर फैक्टर आ जाता है तो सेफ हेवन में गोल्ड की बाइंग होती है। हाल ही इसराइल और हमास की जो वॉर छिड़ी हुई है, यूक्रेन और रशिया की वॉर छिड़ी हुई है, तो चारों ओर डर का माहौल माहौल जो है इसकी वजह से गोल्ड तेज़ी से ऊपर गया है। तो आज गोल्ड गोल्ड जो है आज मैं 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 मेरे, मेरे को तो लगता है कि यही मतलब जैसे नीचे आता है जो जब मौका मिल जाता है तो ले लेना चाहिए। मैं देख रहा हूँ कि जो हिसाब से जो गोल्ड बढ़ रहा है वो पैंसठ हज़ार की तरफ जा रहा है। मैं नहीं देखता कि वो पचपन हज़ार के नीचे जावे। तो कभी भी आज साठ के नीचे कभी भी दिखता है गोल्ड तो गोल्ड खरीद देना चाहिए, क्योंकि वो गोल्ड लेने में फ़ायदा ही है। क्योंकि आप देखोगे तो ग्राहक लोग खुशी रहने वाले हैं। आज जब भी पचास हज़ार जब भी टच किया था, जब भी फोर्टी फाइव थाउजेंड चल रहा था, तभी लगेगा कि पचास हज़ार, तो आज पचास हज़ार उनको सस्ता लग रहा है कि नहीं अच्छा हुआ कि मैंने गोल्ड खरीद लिया राइट टाइम पे। तो गोल्ड एक सेविंग की एंगल से भी हो रहा है, गोल्ड एक, एक इन्वेस्टमेंट भी हो रहा है और एक आज आदमी को एक कॉन्फिडेंस भी दिलाएगा और ये इसके अंदर दाम अच्छी तरह बढ़ेगा अभी।
ओके, यानी सोने में अगर आप खरीदारी करना चाह रहे हैं ना तो राय इनकी साफ है विपुल जी की, ये कहना चाह रहे हैं कि 55 से पैंसठ का रेंज रह सकता है, नीचे में साठ हज़ार के नीचे जब भी आए, क्योंकि लोअर लेवल पर किसी भी इन्वेस्टमेंट प्रोडक्ट को ना पकड़ के और वहाँ पर ही एंट्री आपको मिल जाए बहुत मुश्किल है, और हम सबसे टॉप पर बेचे ये भी बहुत मुश्किल होता है। तो कोशिश करें साठ हज़ार के नीचे आप खरीदारी शुरू करें, पैंसठ हज़ार भी ऊपर में दिख सकता है, जो लेवल हो सकता है नीचे पचपन भी आ जाए। अब चांदी की बात कर लेते हैं, चांदी का अगले एक साल का क्या रेंज दिख रहा है, किस दायरे में चांदी घूमेगी?
चांदी भी गोल्ड की तरह रफ्तार, गोल्ड की रफ्तार ही पकड़ेगी और चांदी का भी रफ्तार मतलब आज करीबन एक सत्तर सत्तर हज़ार पे ऑलरेडी है, तो करीबन चांदी का, का चांदी भी जब भी पैंसठ हज़ार आसपास आती है तो उसको खरीदना चाहिए और जो जाएगा का, का चांदी भी अस्सी हज़ार तक, चांदी भी फास्ट उतने ही ऊपर जाएगी जल्दी।
ओके, यानी जो कुछ आ, कितने समय का टाइम फ्रेम क्या है, क्या एक साल का रेंज है ये?
ये कुछ कह नहीं सकते, हो सकता है तो तीन चार महीने में ही इतना तेजी हो जाए। पूरा माहौल जो हिसाब से जो, जो जियोपॉलिटिकल का माहौल जो बना हुआ है, तो आज सरकार मतलब किस तरह से क्या, क्या ये वॉर किस तरफ जा रही है, कितने और देशों को अंदर ले रही है, तो अगर फियर फैक्टर बढ़ जाएगा तो ये ओवरनाइट भी जा सकती है। मतलब ये चीज़ कहना बहुत मुश्किल है कि, लेकिन एक चीज़ है कि हर एक जन राह देख रहा है कि कैसे सोना या चांदी नीचे आता है तो खरीदना है।
ओके, यानी नॉर्मल सिनेरियो में पैंसठ हज़ार से अस्सी हज़ार का दायरा है। अगर वर्स्ट के सिनेरियो का तो कोई भाव का पता ही नहीं है, क्योंकि जितना भी बाजार में डर होता है उतनी ही ज़्यादा खरीदारी होती है गोल्ड और सिल्वर की, और गोल्ड हमेशा फियर फैक्टर देखता है। सर अब डिमांड की बात कर लेते हैं, क्या लग रहा है किस तरह का डिमांड का सिनेरियो फिलहाल बन रहा है डोमेस्टिक मार्केट में और इंटरनेशनल मार्केट में?
और किस तरह के प्रोडक्ट की डिमांड है?
आ,
क्या इन्वेस्टमेंट बाइंग हो रही है, ज्वेलरी डिमांड हो रही है, ईटीएफ में इन्वेस्टमेंट हो रहा है, आप लोग एक्सपोर्ट प्रमोशन काउंसिल से जुड़े हुए हैं तो एक्सपोर्ट में किस तरह की डिमांड है, वहाँ से क्या रिपोर्ट आ रही है?
पहले मैं आपको डोमेस्टिक मार्केट के बता दूँ, डोमेस्टिक मार्केट बहुत अच्छा फैक्टर कर रहा है। जितने भी ज्वेलर्स को आप बात करो तो ज्वेलर्स सारे लोग हैप्पी है। इंडिया का डोमेस्टिक मतलब अच्छा खासा कंज्यूमिंग स्पेंडिंग भी अच्छा, कंज्यूमर स्पेंडिंग भी अच्छा है। इंडिया का इकोनॉमी भी बहुत बढ़िया कर रहा है। आज जीडीपी में भी सबसे नंबर वन इंडिया ही है। तो इसका मतलब कि आज डोमेस्टिक मार्केट के वजह से अच्छा खासा अपने को ये मौका मिल रहा है कि मतलब कभी भी कुछ भी भाव से आज, क्योंकि आज डायमंड का भी भाव आज बहुत अच्छी तरह से मतलब नीचे एक बेस बना दिया है, तो एक अच्छा लेवल है एंट्री पॉइंट का। सोने का भाव भी जैसे नीचे आता है तो स्टडेड ज्वेलरी आज जो भी है, स्टडेड ज्वेलरी या प्लेन गोल्ड जो भी लेना चाहते हैं तो बहुत ही सही टाइम है। डोमेस्टिक मार्केट के साथ आज खाली ग्लोबल मार्केट में एक्सपोर्ट में, तो एक्सपोर्ट में अमेरिका और चाइना वो दोनों बहुत बड़े कंज्यूमिंग मार्केट है और दोनों फॉर सम रीज़न अभी स्लो है बिकॉज इन अमेरिका के जो हिसाब से इंटरेस्ट के दाम बढ़े हुए हैं, आज इंटरेस्ट के कॉस्ट बढ़े, उनके इन्फ्लेशन के जो उनका जो चैलेंजेस है, तो उसके हिसाब से थोड़ी वहाँ से डिमांड थोड़ी शॉर्ट हो रही है, स्लो स्लो डाउन हो रही है। चाइना कोविड के बाद खुलने के बाद वो भी स्लो डाउन है। मतलब उम्मीद है कि धीरे धीरे आज एक्सपोर्ट वहाँ पे अभी धीरे धीरे खुलेगी, गवर्नमेंट इकोनॉमी को बूस्ट करने के लिए सही कदमें लेंगी चाइना वाले भी, तो मेरे हिसाब से एक्सपोर्ट का भी डिमांड खुलेगा। लेकिन हाल ही डोमेस्टिक मार्केट बहुत ही अच्छा चल रहा है।
ओके, अब आखिरी सवाल विपुल जी मेरा होगा, त्योहारी सीजन है, लोग जानना चाह रहे हैं कि जो वो स्टोर्स में जाए या कहीं से भी खरीदारी करे तो उनके लिए क्या वो चार पांच टिप्स है जो ध्यान रखे, जैसे बिल की डिमांड करना, जीएसटी वाले बिल मांगना, एचयूआईडी चेक करना, गोल्ड खरीद रहे हैं सर्टिफिकेट चेक करना, तो ऐसे कुछ पांच गोल्डन टिप्स खरीदारों के लिए दीजिए।
सरकार ने बहुत ही अच्छे तरह से ये सब स्टैंडर्ड्स रखे हुए हैं। आज सर्टिफिकेट के बिना आज मैं किसी को भी नहीं बोलूँगा जा के आज सर्टिफिकेट के बिना माल नहीं लेना चाहिए। जवाहरात राइट अच्छे खासे ब्रांडेड स्टोर्स में से, जैसे तनिष्क के, टाटा ग्रुप है या कोई दूसरे भी मतलब मलाबार है या जैसे रिकग्नाइज ग्रुप है जो इतने सालों से यहाँ पे जो है, जिधर आप लोग को कॉन्फिडेंस आए या आपके इतने सालों से जान पहचान वाले से मतलब लेना बहुत इंपॉर्टेंट हो गया है। क्योंकि आज जैसे लैब ग्रोन डायमंड ने जैसे मार्केट में लिया है तो मैं नहीं चाहता कि कोई भी ग्राहक आज कोई सस्ते दाम में कुछ मिल गया और खुश हो जाए कि भाई नेचुरल लिया है, तो वो चीज़ होनी नहीं चाहिए। इसलिए सर्टिफिकेट के बिना कुछ काम नहीं करना चाहिए। और दूसरे के मतलब आज प्राइस बहुत अच्छा टाइम है स्टडेड ज्वेलरी का, क्योंकि डायमंड्स का भाव भी एक बेस बना चुका है। और डायमंड के भाव भी आज देखने को जाओ तो 25-30 टके से मतलब कम, मतलब ये बिकॉज ग्लोबल चैलेंजेस के हिसाब से नीचे आए, तो ये अच्छा मौका है, ये एक बेस बना चुका है और यहाँ से ऊपर जा रहा है रफ्तार से। तो ये टाइम है ग्राहक लोगों को सोना लेना और स्टडेड ज्वेलरी, अगर शादी की शादी की सीज़न भी आ रही है तो ये बहुत ही राइट टाइम है, तो ये चांस मिस नहीं करना चाहिए।
ओके, शुक्रिया विपुल शाह जी, आपने वक्त निकाला, दर्शकों को सलाह दी, भाव से लेकर खरीदारी के टिप्स भी आपने दिए। Thank you so much sir. हमारे साथ भारत डायमंड बोर्स के वाइस प्रेसिडेंट मेहुल शाह हैं। शुक्रिया सर, आपने वक्त दिया ET Now Swadesh के लिए। सबसे पहले डायमंड की ही बात कर लेते हैं, क्योंकि दुनिया के सबसे बड़े डायमंड बोर्स में हम लोग खड़े हैं।
जी।
क्या लग रहा है, किस तरह के फ्यूचर्स है, जिस तरह से डायनेमिक चेंज हो रहा है, हम नेचुरल से लैब की तरफ भी शिफ्ट हो रहे हैं, एक पैरेलली एक अलग इंडस्ट्री भी बन रही है। क्या लग रहा है, क्या दोनों इंडस्ट्री एक साथ चलेगी या फिर लैब आने वाले समय में नेचुरल डायमंड इंडस्ट्री को आउटपेस कर सकती है, उससे आगे निकल सकती है?
दोनों इंडस्ट्री चलेगी, बल्कि नेचुरल के लिए अच्छा है। लैब ग्रोन आने से लॉन्ग रन में नेचुरल इंडस्ट्री को भी बढ़ावा मिलेगा। आप रोलेक्स की घड़ी या ओमेगा या कोई महंगी घड़ी पहनते हैं और एक सस्ती घड़ी भी पहनते हैं, डुप्लीकेट घड़ी भी पहनते हैं लोग, लेकिन घड़ी तो समय तो एक ही बताती है, लेकिन जो महंगी घड़ी है वो पहनने वाले का समय बताती है, समय तो सब घड़ी एक ही बताती है। तो ये
लेकिन सर सबसे बड़ी दिक्कत क्या है लैब और नेचुरल के अंदर में रीसेल वैल्यू की बात है। छोटे शहरों में हम जब भी जाते हैं किसी स्टोर्स में, ग्राहकों से उनका रिस्पॉन्स होता है कि उनको बहुत बार होता है कि रीसेल वैल्यू उनको बिल्कुल ही नहीं मिल रही है। लैब कहकर, नेचुरल कहकर लैब डायमंड भी उन्हें बेचा गया है। इस तरह की दिक्कत है, तो कैसे हम उसको अलग सेग्रीगेट करें? मैं मुंबई के मार्केट की, सूरत के मार्केट, बड़े शहरों की बात नहीं कर रहा हूँ, मैं टीयर थ्री टीयर फोर सिटीज़ की यहाँ पर बात कर रहा हूँ, जो एक बड़ा मार्केट है, जो बियॉन्ड इसके है, जहाँ पर जाकर देखने की ज़रूरत है, उसके लिए क्या कर रहे हैं और किस तरह से सेग्रीगेट कर सकते हैं इस इंडस्ट्री को?
सो जैसे आप सोने में हॉलमार्क वाला गोल्ड लेते हैं, उस तरह से डायमंड में लेबोरेटरी सर्टिफिकेट वाला हीरा लेना चाहिए।
हम्म, हम्म, हम्म।
लेबोरेटरी में भी आप ये देखो कि जो प्रतिष्ठित इंटरनेशनल लेबोरेटरी है, जो वर्ल्ड वाइड मान्य हो, ऐसी ही लेबोरेटरी का हीरा लेना चाहिए। और वो लेबोरेटरी का हीरा लिया तो वो उसकी सही रीसेल वैल्यू आपको कभी भी मिल जाती है।
ओके, मैं डायमंड, ये नेचुरल डायमंड और लैब डायमंड, मान लीजिए एक लाख रुपए का मैं नेचुरल डायमंड भी खरीदता हूँ और एक लाख रुपए का लैब डायमंड भी खरीद रहा हूँ। आप सेलर हैं, आपके पास दोबारा मैं बेचने के लिए आता हूँ, जो सर्टिफिकेट आपने जारी किया उस सर्टिफिकेट के साथ, तो रीसेल वैल्यू कितना होगा लैब के लिए और नेचुरल के लिए कितना रीसेल वैल्यू मुझे मिलेगा एक लाख रुपए का, दोनों का बताइए।
लैब के लिए कुछ भी नहीं,
बिल्कुल कोई रीसेल वैल्यू नहीं है।
लैब के लिए कोई अभी किसी ने, अब व्यापारी ने ले लिया, अभी सामने कुछ ले रहा है, लेकिन लैब के लिए रीसेल की कोई गारंटी नहीं है।
ओके,
जबकि नेचुरल डायमंड की उस वक्त की जो मार्केट वैल्यू होगी उस हिसाब से एक दो टका तीन टके फ़र्क में वो ले लेगा।
ओके, जो भी मेकिंग चार्ज से रिलेटेड जो उनके कॉस्टिंग होंगे वो सब डिडक्ट करके फिर आपके
हाँ हाँ, मामूली मामूली डिफरेंस, हाँ, लेकिन उसमें ज़्यादा आने की भी संभावना है। मान लो कि हीरे का भाव बढ़ गया है। हीरे का भाव जो हम लोग जो हीरे का भाव के हिसाब लगाते हैं वो डॉलर में लगाते हैं। कल को डॉलर बढ़ गया, आज डॉलर तिरासी रुपया है, कल को डॉलर नब्बे रुपया हो गया, तो वो हिसाब नब्बे रुपये के हिसाब से लगता है।
ओके मेहुल शाह जी, मेरा अब सवाल होगा कि हम कैसे अगर जांच करें, अगर मुझे प्योरिटी जांच करनी है लैब ग्रोन की और नेचुरल की, तो क्या-क्या देखना चाहिए? क्योंकि त्योहारी सीजन चल रहा है, लोग खरीदारी भी जमकर कर रहे हैं, इस बार रिकॉर्ड बिक्री का भी अनुमान है, तो हम कैसे देखें? अगर दो तीन चीज़ें ऐसी बताएं जो हम देख सकें कि ये लैब है, ये नेचुरल है, क्योंकि छोटे शहरों में बहुत बार सर्टिफिकेशन को लेकर भी दिक्कत रहती है, इसलिए मैं ये सवाल पूछ रहा हूँ आपसे।
सो, सबसे पहले तो इंटरनेट पे सब इंफॉर्मेशन अवेलेबल है, आप इंटरनेट पे देख लें। दूसरा, डायमंड के जो फाइव सीज होते हैं, कलर, क्लैरिटी, कॉस्ट, ये सब चीज़ों को पैरामीटर्स को देखा जाए तो उसके ऊपर से सब अंदाजन ख्याल आता है। लेकिन आप जब भी कोई चीज़ महंगी चीज़ खरीदते हैं तो आपको थोड़ा अभ्यास करना चाहिए, तो डायमंड के ऊपर भी थोड़ा अभ्यास करिए और इंटरनेट पे सब कुछ अवेलेबल है, थोड़ा रिसर्च करिए, आपको सब नॉलेज आ जाएगी।
एक जो आप टायर टू और टायर थ्री सिटी की बात करें, मैं रिटेल में डील करता हूँ आजकल।
ओके, आप तो आप डायमंड मर्चेंट ही है, डायमंड में डील करते हैं।
हाँ हाँ, ज्वेलरी में भी डील करते हैं। तो आजकल टू टायर टू टायर थ्री सारा हम लोग माल सर्टिफिकेशन से बेचते हैं। रियल नेचुरल डायमंड का सर्टिफिकेट रहेगा, जो भी प्योरिटी रहेगी, एस आई प्योरिटी रहेगी, वी वी एस प्योरिटी रहेगी, वो सर्टिफिकेट साथ ज्वेलरी मिलती है आजकल। आप वैसी शोरूम पे जाइए ना कि जहाँ पे सर्टिफिकेट मिलता है, ऑथेंटिकेशन है, तो कोई इसमें चीटिंग या ऐसा कुछ है ही नहीं। अब हर एक इंडस्ट्री में दो चार परसेंट हो सकते हैं, बाकी नॉर्मल वे में there is nothing like that.
Okay, अब डायमंड के बाद आप बात कर लेते हैं गोल्ड की, क्योंकि गोल्ड की खरीदारी आमतौर पे त्योहारी सीजन में काफ़ी कुछ हो, काफ़ी अच्छी देखने को मिलती है। क्या लग रहा है मौजूदा लेवल है, हालांकि यहाँ पे वॉर प्रीमियम भी भाव में दिख रहा है, क्या लग रहा है मौजूदा लेवल जो भाव के हिसाब से आपको सही लग रहा है, यहाँ पर खरीदारी करनी चाहिए इस भाव पर? दाम आगे किधर जाते आप देख रहे हैं गोल्ड के?
मुझे लगता है कि अभी ये जो तेज़ी है वो वॉर के हिसाब से टेम्पररी है। अगर वॉर कहीं भी एक किसी तरह से सेटल हो जाए या वॉर बंद हो जाए या कोई किसी तरह से लगता है कि शांति का वातावरण हो जाएगा तो भाव थोड़े नीचे आ जाएंगे।
आपको अपने घर के लिए अगर ज्वेलरी गोल्ड अगर खरीदनी होगी तो किस भाव पे खरीदना मौजूदा माहौल में पसंद करेंगे?
मैं ये भाव में नहीं लूँगा।
तो नीचे के भाव में आप लेने के कितना वेट करेंगे आप यहाँ से?
ये भाव मैं डॉलर में हिसाब मारता हूँ, अभी देखे तो 1980 डॉलर पर आउंस का भाव है। हम लोग ज़्यादातर डॉलर में गिनते हैं, तो मुझे लगता है कि कम से कम 100 डॉलर पर आउंस नीचे जाएगा, तो उसका रुपए में किस हिसाब से हिसाब लगाते हैं, लेकिन कम से कम चार पाँच हज़ार रुपये नीचे जाना चाहिए।
ओके, आप ज्वेलरी बिजनेस में हैं, क्या लग रहा है किस तरह की डिमांड है मौजूदा भाव पे गोल्ड की?
मौजूदा भाव में डिमांड है, लेकिन टू मच नहीं है, लेकिन फिर भी डिमांड अच्छी है। और त्योहारी सीजन में सब लोगों ने तैयारियां करके रखी हुई है और मार्केट में माल बिक रहा है, कोई इश्यू नहीं है। ठीक है, थोड़ा सा प्रीमियम हो गया अभी, लेकिन still there is a demand. लेकिन अगर अभी जो सिक्सटी वन सिक्सटी टू के बीच चल रहा है तो फिफ्टी एट फिफ्टी नाइन भाव आ सकता है अगर वार स्टॉप हो गया तो।
ओके।
और अच्छा जाएगा ये सीज़न, इस बार बहुत अच्छे चांसेज है diwali season जाने के।
Gold या सिल्वर किस तरह के प्रोडक्ट की ज़्यादा डिमांड है?
Gold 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 की डिमांड है और सिल्वर लेने वाले सिल्वर भी लेते हैं दिवाली पे।
आपके स्टोर्स में अगर परसेंटेज स्टार्ट में मिले कितना परसेंट Gold बिकता होगा?
नहीं, हम लोग भी, हम लोग Gold ज्वेलरी में डील करते हैं ज़्यादातर, only in Gold ज्वेलरी।
okay, तो Gold ज़्यादा बिक्री हो रहे हैं।
हाँ।
आपके स्टोर्स में किस तरह की बिक्री ज़्यादा हो रही है, किस प्रोडक्ट?
मैं ट्रेडर्स हूँ, डायमंड ट्रेडर्स हूँ। और जो अभी आपने बताया कि सीवीडी और रियल, सीवीडी सीवीडी जगह है और रियल रियल ही है। और जो मेहुल भाई ने अब जो बताया कि जो रोलेक्स की घड़ी पहनते हैं और एक चालू घड़ी पहनते हैं, आज मैं खुद ट्रेडर्स हूँ, मेरे को कोई लेब्रॉन का पीस बीस हज़ार का देगा तो मैं नहीं लूँगा, लेकिन पहले मैं रियल डायमंड लूँगा और मेरे क्लाइंट को भी मैं रियल का उसको बोलूँगा कि पहले ये लिया जाए।
ओके, क्लाइंट के लिए क्या सजेस्ट करेंगे जो खरीदारी करने जा रहे हैं, उसको कुछ सलाह देना चाहेंगे इस त्योहारी सीजन में? क्या आप पाँच चीज़ों की डिमांड करें, जैसे कटिंग क्लैरिटी की बात कर रहे थे, कॉस्ट वगैरह की बात कर रहे थे, वो सब देखे, सर्टिफिकेशन देखे, इसके अलावा कुछ और एड ऑन आप करना चाहेंगे ग्राहकों के लिए?
मेरे हिसाब से हीरा तो सदा के लिए ही है और रियल हीरा ही पहनना चाहिए और रियल हीरा हीरा ही है। और अपने में तो कहावत है कि शुक्र अपना ग्रह हीरा, तो हीरे से कभी भी छेड़छाड़ी नहीं करनी चाहिए और रियल हीरा ही पहनना चाहिए।
ओके, इंडियन जेमोलॉजिकल इंस्टीट्यूट को लेकर अब ये उठ रहे हैं कि जब हम बाहर के ही जेमोलॉजिकल इंस्टीट्यूट के सर्टिफिकेशन जारी करते हैं, हालांकि अब यहाँ पर भी काफ़ी सर्टिफिकेशन शुरू हो चुके हैं, क्या लग रहा है, क्या दायरा बढ़ रहा है आगे का, और इंडियन सर्टिफिकेशन की भी महत्व होगी और ग्लोबली भी हम सर्टिफाई करेंगे डायमंड को आने वाले समय में?
इंडियन लेबोरेटरी में जो जेमोलॉजिकल इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया है वो ट्रेड रन है, जो भारत डायमंड बुर्स और gem and jewellery export promotion council ने मिलकर, लेकिन ये लेबोरेटरी नहीं है, 1971 की लेबोरेटरी है और मैं खुद भी उसका एक ट्रस्टी हूँ और उसके चेयरमैन हमारे प्रेसिडेंट ही है। वो ये काफ़ी रिलायबल है, लेकिन ये कॉमर्शियल ढंग से चलने वाले, मतलब जिस तरह से एडवर्टाइजमेंट करके और जो दूसरी इंटरनेशनल जो है, ये लेबोरेटरी के सर्टिफिकेट बिल्कुल सही है, इसके ऊपर भरोसा पूरा किया जा सकता है। लेकिन ये जिस तरह से कॉमर्शियल वेल में एडवर्टाइजमेंट करते हैं और वो अपना, अ, व्यापारी की तरह नहीं है, ये नो प्रॉफिट की तरह है, तो व्यापारियों के बीच में ये सर्टिफिकेट चलता है। कलर स्टोन में ये सर्टिफिकेट इंडिया में नंबर 1 माना जाता है ज्वेलरी में, या और इसके पे भरोसा पूरा किया जा सकता है।
Gold और डायमंड के बाद अब चांदी की बात कर लेते हैं। चांदी का रेंज काफ़ी बड़ा है और festive season में आप देखिए रहे जिस तरह के प्रोडक्ट की डिमांड है, चाहे वो पूजा सेट के लिए हो, मंदिरों के सेट हो, किचन वेयर हो, डेकोरेटिव आइटम्स हो, तमाम तरह के प्रोडक्ट चांदी में आजकल इस्तेमाल हो रहे हैं और उसकी बिक्री भी खूब हो रही है। जैसे जैसे मिडिल इनकम ग्रुप बढ़ रहे हैं देश में, उसके साथ साथ इसकी बिक्री भी बढ़ रही है। क्या लग रहा है, चांदी की प्योरिटी को लेकर हमेशा सवाल उठते हैं, रीसेल वैल्यू को लेकर सवाल उठते हैं, किन बातों का ध्यान रखना चाहिए अगर कोई चांदी की खरीदारी करने जा रहे हैं, ताकि वो उनके लिए आप क्या सलाह है, क्योंकि आप अपने अनुभव से उन्हें बता सकते हैं चांदी खरीदारों के लिए कुछ सलाह।
देखो, चांदी है ना, वो कोई इन्वेस्टमेंट के तौर पे नहीं लेता है। चांदी जनरली लिया जाता है, एक आपने जो कहा पूजा रिचुअल्स, फिर गिफ्टिंग के तौर पे दिया जाता है चांदी। चांदी का सबसे बड़ा एक यूज़ है वो इंडस्ट्रियल यूज़ है।
और चांदी के भाव जब मेटल के भाव ऊपर नीचे होते हैं तो साथ में चांदी के भाव ऊपर नीचे हो जाते हैं। लेकिन जनरली ऐसा देखा गया है कि इन्वेस्टमेंट के तौर पे कोई चांदी नहीं खरीदता है।
सर, इन्वेस्टमेंट के लिए नहीं, लेकिन मैं पचहत्तर, सेवेंटी फाइव परसेंट चांदी के लिए मैं ninety two point five percent sterling चांदी का भाव क्यों दूंगा?
लेकिन अच्छे
इन्वेस्टमेंट नहीं है, लेकिन भाव तो ट्रांसपेरेंट रहना चाहिए ना।
लेकिन अब क्या है कि किसी के घर में अब शादी है या कोई त्यौहार है और उसे बांटने, सिक्के बांटने, ये बांटने, अच्छे ज्वेलर से लो। आजकल प्योरिटी चेक भी होती है। छोटे शहरों में मुझे नहीं मालूम है, लेकिन झवेरी बाज़ार में और हर जगह पे आप प्योरिटी चेक कर सकते हो।
तो इस खास पेशकश में आपने सुना ज्वेलरी इंडस्ट्री के तमाम दिग्गजों को, उन्होंने क्या राय दी है कि आपको किस भाव पर गोल्ड सिल्वर की खरीदारी करनी है, डायमंड खरीदारी में क्या एहतियात बरतना है। तो तमाम चीज़ें आपके लिए त्योहारी सीजन में बेहद ज़रूरी है। तो कमोडिटी विशेष में फिलहाल इतना ही, लेकिन बाकी खबरों के लिए आप बने रहिए ET Now Swadesh के साथ। नमस्कार।